दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएं कि ता एक्वा लाइन के बारे में चूकि सेक्टर फिफ्टी वन नॉइडा को जोड़ती है ग्रेटर नॉइडा से अभी तक ग्रेटर नॉइडा तक जाने का कोई ओर रास्ता नहीं था मेट्रो के द्वारा पहले जो लोग जाते थे ग्रेटर नॉइडा एक्षप स्ट्रे के थू होके जाते थे बाए कार और वेब बस नाओ अब मेट्रो के दौआरा भी जा सकते हैं ये एक्वा लाइन आज 25 जन्वरी को इन्रोग्रेट हुई है और इसके दोवारा सेक्टर 51 से आप greater noida तक जा सकते हैं इस वीडियो में हम आपको aqua line के main features के बारे हम बताएंगे यह जो line है इसको aqua line कहते हैं यह line जाती है आपके सेक्टर 51 noida से greater noida तक जो पूरा रास्ता कवर करती है इसका distance है 29.7 km इसके बीच में एक स्टेशन बढ़ते हैं जिसमें से 15 noida के अंदर है और 6 greater noida के अंदर है जो maximum fair है इस train का पचास रुपे है और जो fair की range है वो 9 रुपे से 50 रुपे तक है The security person जो aqua line के अंदर रहेंगे उनको CISF के जवानों ने train किया जो Delhi Metro के रखवाली करते है The train is designed इस train की जो maximum speed है वो 80 km तक है और average speed जो है 37.5 km पर आवर की speed है The aqua line के अंदर आपके 19 tracks है with 4 coaches each Will stop at sector 76, 101, 81, NSEZ, 83, 137, 142, 143, 144, 145, 146, 157, 148 And Greater Noida में रुखेगी Knowledge Park 2, Parichok, Alpha 1, Delta 1, G Greater Noida Office and Deport Metro Station यह जो इसका corridor जो पूरा line cover आप करेंगे मतलब जो distance cover करेंगे इस Metro के द्वारा हो है 29.7 km में किस station है 15 Noida के अंदर है 6 Greater Noida के अंदर The final and mandatory safety inspection of the corridor were done last month by the Commissioner of National Railway Safety which gave its approval for the NMRC for launching this commercial operation तो इसके safety का पूरा ध्यान रखा गया है जो safety के commission है उन्होंने इसकी जाच की उसके बाद इसको inauguration के लिए भीजा गया है So अब जो main problem जो इस Metro line में है वो यह है कि दिल्ली की जो line है जो दिल्ली Metro है वो और यह equal line के बीच भी काफी distance है